दोस्तों, जहां 2021 में भी हम इंडिया में ज्यादातर टाटा मोटर्स और महिंद्रा के ट्रक्स सभी हाईवेज और सड़कों पर देखते हैं, वहीं तेजी से बदलते टेक्नोलॉजी के साथ दुनिया ट्रांसपोर्टेशन के लिए इलेक्ट्रिक और ऑटोनॉमस कार्स की तरफ बढ़ रही है। वैसे ही लॉजिस्टिक और कार्गो इंडस्ट्रीज भी अब इलेक्ट्रिक व्हीकल्स और ड्राइवरलेस सेमी ट्रक्स की तरफ कदम बढ़ा रही है। और आज हम ऐसे ही कुछ फ्यूचरिस्टिक और ऑसम ऑटोमेटिक और सेमी ऑटोमेटिक इलेक्ट्रिक ट्रक देखने वाले हैं, तो एंड तक बने रहिए और वीडियो को पूरा जरूर देखिए। नंबर नाइन, टी लॉग एक Swedish tech startup company Einride ने इसे बनाया है। ये ऑटोनॉमस और electric logging truck concept T log, जिसको यूके के गुडवुड फेस्टिवल ऑफ स्पीड 2018 में अनवील किया गया था। इस ट्रक में लगा है एनवीडिया ड्राइव का सेल्फ ड्राइविंग सिस्टम, जिससे इसको मिलती है S A E level four self driving capabilities. इसमें ड्राइवर के लिए कोई कैबिन नहीं है, जिससे इसको मिलता है मैक्सिमम लोडिंग कैपेसिटी। वैसे इसको मैनुअल ड्राइव करने के लिए आप रिमोट कंट्रोल का यूज कर सकते हैं। ऑफ रोड और हाईवेज पर ब्लाइंड टर्न्स और डेड एंगल्स पर पूरी विजिबिलिटी के लिए इसमें कैमराज, लाइडर और रडार सेंसर दिए गए हैं, जो प्रोवाइड करते हैं 360 डिग्री विजिबिलिटी। और इसका इंटेलिजेंट राउटिंग सॉफ्टवेयर देता है रियल टाइम ट्रैफिक डेटा, जिससे आप इसके रास्ते को भी चेंज कर सकते हैं, जिससे ये किसी भी तरह के जाम में नहीं फंसे। इन 60 टन्स के ट्रक्स में लगी है 30 किलोवाट की पावर ऑन बोर्ड बैटरी, जो इसको एक बार चार्ज करने पर ऑलमोस्ट 193 किलोमीटर तक की रेंज देती है। Number eight, Bugatti Hyper Truck. Bugatti अपनी लग्जरी, पावरफुल और महंगी कार्स के लिए पहले से ही काफी मशहूर है। इसके टू फ्रंट और सिक्स रियर व्हील्स हैं, किसी भी तरह के कार्गो को सपोर्ट कर सकते हैं। इसमें सामने की तरफ भी सी शार्प्ड स्टाइलिश एलिमेंट्स दिए गए हैं। ड्राइवर के लिए बड़ी ही अमेजिंग ग्लास पॉड। इसके पावर ट्रेन के बारे में कोई भी अभी ऑफिशियल डेटा नहीं है, लेकिन मे बी ये एक इलेक्ट्रिक ट्रक हो या हो सकता है कुछ ही सालों में आप टेस्ला सेमी के साथ इसको भी रोड पर देख सकोगे। Number seven, Thor ET one. अपने नाम की ही तरह ये बड़ा ही शानदार फुली इलेक्ट्रिक ट्रक है, जो छत्तीस हजार किलोग्राम तक का लोड उठा सकता है। इस तरह के ट्रक ह्यूज कार्गो शिफ्टिंग में काफी काम आते हैं और बहुत ही कम ट्रक्स इतना लोड उठा सकते हैं। इसके बाद भी किसी आम ट्रक से इसका मेंटेनेंस कॉस्ट काफी कम होता है, क्योंकि किसी भी तरह के फ्यूल की जगह इसमें बैटरी लगी हुई है, जो कि ये बैटरी पर चलता है। कंपनी की माने तो बाकी ट्रक से इसका per mile maintenance cost 60% cheaper और फ्यूल कॉस्ट 70% चीपर है। तो ये फ्यूचर में बाकी व्हीकल्स के लिए एक बड़ा कॉम्पिटिटर हो सकता है। इसकी all electric motor 300 to 700 HP का पावर देती है और इसकी बैटरी में लगे हैं heavy duty lithium ion cylindrical cells, जो रैपिड चार्जिंग जैसे फीचर के साथ स्पेशली डिजाइन किए गए हैं, जो देते हैं एक बार में 480 किलोमीटर तक की रेंज। और इन सबको आप इसके डैशबोर्ड पर लगे 22 इंच के टच स्क्रीन से कंट्रोल कर सकते हैं।
Number six VOLVO Vera. ये दिखने में किसी सुपर स्पोर्ट्स कार की तरह ही है, लेकिन ये उससे कहीं आगे है। 2018 में वोल्वो के इस सेल्फ ड्राइविंग ट्रक के इस कॉन्सेप्ट को बड़े और भारी कंटेनर्स के शॉर्ट डिस्टेंस ट्रांसपोर्टेशन को आसान बनाने के लिए तैयार किया गया, जो एक पूरी तरह से सेफ इलेक्ट्रिक और autonomous vehicle है, जो किसी भी पोर्ट, फैक्ट्री एरिया और लॉजिस्टिक मेगा सेंटर्स के यूज के लिए बनाया गया, जो एक सेंटर नेटवर्क से ही कंट्रोल किया जा सकता है, जिससे मिलती है बेटर डिलीवरी प्रिसीजन और फ्लेक्सिबिलिटी। ये पूरी तरह से ड्राइवर लेस है, मतलब इसको चाह के भी कोई ड्राइवर ड्राइव नहीं कर सकता है, और ये एक ही क्लाउड बेस्ड नेटवर्क और मैनेजमेंट सेंटर से connected रहते हैं, तो किसी भी तरह के एक्सीडेंट्स का भी खतरा नहीं रहता है, और ये किसी भी हैवी कंटेनर्स को टो करके आराम से कहीं ले जा सकते हैं। Number five, Mercedes Euro X. ये एक मिनिमलिस्ट ट्रक है जिसका कॉन्सेप्ट डिजाइन किया है साउथ कोरियन डिजाइनर मियोन शो ने, जिसको एक ह्यूमन ऑपरेटेड ट्रक और एब्सोल्यूट ऑटोनॉमी के इंटरमीडिएटरी स्टेप की तरह देखा जा सकता है, और सच में इसका लुक काफी यूनिक और अमेजिंग है। स्पेशली इसका एरोडायनामिक पॉइंटेड फेस केबिन जो हवा को चीरते हुए रेजिस्टेंस को कम करता है, और सबसे बढ़िया बात है स्पीड और ज्यादा माइलेज मिलती है। इसमें आपको कोई विंडोज देखने को नहीं मिलेगी, लेकिन ये पूरी तरह से ड्राइवर लेस नहीं है। इसमें ड्राइवर के लिए बहुत ही कोजी केबिन है, जहां वो चाहे तो ड्राइव कर सकता है या अगर ड्राइव नहीं कर रहा है तो बड़े आराम से बैठकर सभी सिस्टम को मॉनिटर करते हुए राइड को एंजॉय कर सकता है। Number four, Tesla Semi. Tesla की इलेक्ट्रिक कार तो आप सभी ने देख ही ली होगी, लेकिन ये है टेस्ला सेमी, एक all electric battery powered class eight का सेमी ट्रक, जिसका कॉन्सेप्ट नवंबर 2017 में अनवील्ड किया गया और हो सकता है कि साल के एंड तक इसका प्रोडक्शन शुरू हो जाए। इसके चारों रियर व्हील्स में लगे हैं अलग-अलग four high power electric motor. वैसे हॉर्स पावर और टॉर्क कितना है ये अभी तक नहीं बताया गया, लेकिन इसकी बैटरी एक बार फुल चार्ज करने पर 805 किलोमीटर तक की रेंज देती है और इसके solar power Tesla mega charger charging station से सिर्फ 30 मिनट में ये 80% तक चार्ज होकर 640 किलोमीटर तक की रेंज दे सकती है। कुछ रिपोर्टर्स की माने तो इसमें वही सेम मोटर है जो टेस्ला के इलेक्ट्रिक सेडान मॉडल 3 में दी गई थी। टेस्ला सीईओ एलन मस्क का कहना है कि ये सेमी ट्रक में टेस्ला ऑटो पायलट मोड भी दिया गया है। अभी इसका प्रोडक्शन भी शुरू नहीं हुआ है और 2000 से भी ज्यादा प्री ऑर्डर्स आ चुके हैं। Number three, KAMAZ vision truck. Russian designer Artyom के इस ऑसम कॉन्सेप्ट को देखकर आपको ट्रांसफॉर्मर के ऑप्टिमम प्राइम की याद जरूर आएगी। इसका V shaped body style KAMAZ trucks के पिछले जनरेशन पर ही बेस्ड है। वैसे इस तरह के भारी भरकम कैब ओवर ट्रक्स अपने साइज और शेप के हिसाब से यूजुअली इतने एरोडायनामिक नहीं होते हैं। इसका मतलब ये कि इसका डिजाइन इसके slicked back panoramic top glass section और एयर रिफ्लेक्टिंग सरफेस से काफी हद तक विंड रेसिस्टेंस को मेंटेन करता है। इसका touch screen dashboard, single piece huge windshield और पैरानोमिक सनरूफ के साथ इसका एल्यूमिनियम केबिन बड़ा ही जबरदस्त लगता है।
नंबर टू, ग्रुजोविकोस आर्ट लेबोरेटिव स्टूडियो, जो एक मॉस्को बेस्ड क्रिएटिव स्टूडियो है, जिसने पिछले ही साल अपने self driving semi truck Gruzovikus का कंसेप्ट रिलीज किया था, जो बहुत ही amazing all electric semi truck है। इसका कूल एरोडायनेमिक डिजाइन और हाई लेवल एआई टेक्नोलॉजी इसको इंटेलिजेंस और ब्यूटी का एक आइडियल कॉम्बिनेशन बनाते हैं। अगर आप इसको साइड से देखें तो ये जाइंट एल की तरह दिखता है, जिसमें किसी भी तरह के डोर्स या विंडोज नहीं है। एक्चुअली इसमें ड्राइवर के लिए जगह ही नहीं है, ना ही इसको मैनुअल ड्राइविंग के लिए किसी भी रिमोट कंट्रोल की जरूरत है। मतलब ये कि ये पूरी तरह से ड्राइवर लेस है। इसमें सिर्फ एक सिंगल वर्टिकल स्क्रीन है जिसमें ट्रक के सारे सेंसर्स और कंप्यूटर्स लगे हैं। इसका स्लिमर फ्रंट इसको और भी ज्यादा बैक स्पेस और स्टेबिलिटी देता है और सभी एक्सल पर इक्वली लोड देता है और बड़ी ही शानदार हेडलाइट्स और टेल लाइट्स आसपास के पेडेस्ट्रियंस और बाकी ट्रक से इसको विजिबल रखती हैं। नंबर वन, ऑडी ट्रक्स। पिछले कुछ सालों में ट्रक्स के डिजाइन बहुत ही ज्यादा चेंज हुए हैं, क्योंकि कार्स की तरह ट्रक्स को भी अब काफी स्लीक और फ्यूचरिस्टिक लुक दिए जा रहे हैं। और ऐसे ही ये ऑडी के दो ट्रक के पॉसिबल कॉन्सेप्ट डिजाइन जो ट्रक फॉर ऑडी प्रोजेक्ट के अंडर आर्टेम और व्लादिमीर ने मिलकर तैयार किया है, और दोनों ही बड़े फ्यूचरिस्टिक और अमेजिंग हैं। ये दोनों ही एक दूसरे से बिल्कुल अलग हैं, जिससे अगला कॉन्सेप्ट बनाया गया है। एक फुली ऑटोनॉमस शिपिंग व्हीकल है जो आने वाले कुछ सालों में ट्रांसपोर्टेशन इंडस्ट्रीज के लिए काफी काम आने वाला है। और दूसरा ऑसम सा रेड एंड ब्लैक कलर का शो ट्रक है, जिसमें किसी फाइटर जेट की तरह जेट पायलट कॉकपिट दिया गया है। तो आप समझ ही सकते हैं कि ये कितने फास्ट हो सकते हैं। लेकिन बुरी खबर यह है कि ये सिर्फ एक कॉन्सेप्ट है जिनके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता कि कब क्या हो। डिजाइनर्स हर पल नए कॉन्सेप्ट तैयार करते रहते हैं, तो हो सकता है कि रोड्स पर इनसे कुछ बेहतर ही देखने को मिले। तो दोस्तों, ये थे गजब के futuristic self driving electric semi truck concept and I am sure आपको सभी पसंद आए होंगे। लेकिन सबसे ज्यादा कौन सा पसंद आया कमेंट करके जरूर बताइएगा। और हाँ, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ खुल के शेयर करें, और जो लोग टेक एफसी पर नए हैं और ऐसे ही अमेजिंग टेक वीडियोस देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना ना भूलें। तो आज के लिए बस इतना ही। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।